इतफाल बरमचारी को क्या लगता है हर्याना में आने वाले मुख्यमंतरी को अन होगा मैंने मंच से कई बार बोला है कि युवा नेतुर्थ अगर होगा और बड़े हुड़ा साफ के नेतुर्थ मैं डिपिंद हुड़ा सीम बने हुगा जेंद को राजनितिक राजधाने की बजाए वास्तों में राजधानी बनाएंगे कि राजधानी बनाने का मेरा संकल्प है और हर्याना में कॉंग्रिस की सरकाराई तो निश्यर्थ यह तिक्त भी आपको सुन पारे हैं वो आप वाली ही गोटी फिट करशके हैं मैं उनका अभारी हो और धन्यवाद गयाफित करता हूं आपके मत्यम से उनके मेरा पूरा साथ अपको सुना होगा घटा कर ता को इतने बोट डालों कि बजीश इसे कुमारी सेल जा हो जूरजे वाला चोदरी बिरेंदर सिंह हो तमाम बड़े कदावर निता भी आपकी पार्टी में मेरा कोई उन पर ऐसान नहीं है वो बड़े दिल की वेक्ति है तफल बरमसारी ने ऐसा क्या पत्रा पड़ा है कि एक पार्टी के तो सारे विदाए की बुला ली ये पार्टी में तो खुद आये हैं ये देखके कि हर्य जाना में अच्छी सरकार बनने जा रहे हैं और बीजेपी की नेता दावा कर रहे हैं कि कॉंग्रेस पार्टी पांच सीटे जीतने के बाद बेवज़े उत्साहित है क्योंकि छाली सीटों पर उन्होंने जीत हासिल की है और बियाली सीटों पर कॉंग्रेस पार्टी में जी जहते हैं करते नहीं है असी शे ज्यादा टिकट के दावेदारों ने आवेदन किया है आपको नहीं लगता कि टिकट तो किसी एक को मिले की बाकी जो है वो कहीं निर्दलिय चुनाओं में खड़े होकर कॉंग्रेस पाटी के लिए ही समस्या ने बंगे बड़े लीडर हैं उस इसके प्रति उसकी आस्ता होगी इसको टिकट में लेगा बीजिपी बहुत बड़ा उद्योग ले तो आई मारूति उद्योग क्या है आप जा कि देखिए उसमें मर्मत का काम मारूति के जो मर्मत होती है ना वो काम वहां बनेगा जो इस पर पार तो तोड़े मोट सोनिपत के सांसस सत्यपाल ब्रहमचारी जी अब हमार सत्म मुझूद है और चुनाओ का एलान हो चुका है पूरा हर्याना जाना का है कि अब की बार टिकट किसके भाग्या में जाएगी सत्यपाल बरमचारी अच्छी तरह से जानते हैं कि आखिरकार टिक्ट का क्या कुछ फार्मूला रहेगा क्योंकि जब इन्होंने चुनाव लड़ा था तो किसी को नहीं पता था कि यहां से सत्यपाल बरमचारी जी आएंगे और चुनाव जी जाएंगे चुनाव की तारिखों का ऐलान हो गया है आपको क्या लगता है चिक्टो का क्या कुछ फार्मूला रहेगा हावधना आवधन आजएंगे हार्याना की एगर हम बात करें तो किसी ने सोचा भी नहीं था कि जब आवेधन मांगे जाएंगे तो इतने आवेधन आजएंगे हजारों की संख्या में टिक्टार्थी कॉंग्रेस पार्टी के लिए तियार हो जाएंगे ये कॉंग्रेस पार्टी की परतिक लहर है हर्याना और मुझे लगता है ये ऐसी लहर कभी 20 साल पहले आई होगी जो 80 से उपर मिधायक जीद के गई थी और आज मैं कह सकता हूँ आपके माध्यम से उससे भी ज़्यादा लहर आप देख रहे हैं इस समय हर्याना में बिंदास हर्याना के खास कारकम खास सक्षियत में आभी आप सुन पा रहे हैं सोनिपाज से सांसत सत्यपाल बरहमचारी जीवा सत्यपाल जी अगर हम बाद करें बात करें बीजेपी के नेताओं की तो बीजेपी के नेता दावा कर रहे हैं कि कॉंग्रेस पार्टी पांच सीटें जीतने के बाद वेज़े साइथ है क्योंकि 40 सीटों पर उन्होंने जीत हासिल की है और 42 सीटों पर कॉंग्रेस पार्टी में जीत हासिल की है पाँच सीटों के लिए उन्हें एक एक तो मुख्य मंत्री वदल दिया था और आज भी आप देख रहे हैं, जो मुख्यमंत्री घोसणा करता है, वो सारी कॉंग्रिस के संकल पत्र की है कोंग्रिस ने का, जो जो गैस का सिलटर हो या कोई और काम हो, उनी कामों को माननिये मुख्यमंत्री जी, आज आज कल परशारित करते हैं, लेकिन आप देखते हैं कहेंगे कुछ हो रहा कुछ क्या पांगरेस पार्टी तो ढटोल पीट-पीट कर इस बात का परचार कर रही है कि हम पांगरेस पांगरेस पार्टी है कॉंग्रेस की सरकार कर सकती है। सरीमान खुड़ा साथ का संकल पत्र अपने पड़ा होगा चोदरी उदेव भांगी जो हमारे कॉंग्रेस के परछान है। उन्होंने तै कि सरकार स्वाइब पनते ही छह हजार पैंसन बुरहपा पैंसन जिसको हम बोलते हैं। 6000 कर दी पार्टि अब जो जो फबर सेल रहे हैं। तो यह थी सो कह दें कि इसा गाल खाइए है उनको दे जएए है। पुरा हर्याना देखते हैं, कोई मिला कि हाँ भी मुझे आज पलाट में लिया है, आप एक भी किसी को कह दें, गोहाना में भी ये पलाट हमने इसको दिया है, जहते हैं करते नहीं है, वो तो रोजगार भी दे रहे थे, दो कुर्ड लोगों को देश के मानि परधान मंतरी ज जो इंजिनियर लाखों रुपे लगा करके पढ़े थे, हजानो लाखों रुपे दे के पीज दे के पढ़े थे, उनको पंदरा हजार रुपे शतरा हजार में काम करना करता है, तो ये हर्याना का दुरुभागे नहीं है, उस युवा का दुरुभागे नहीं है, जिसके मा लेकिन अगर हम बात करें बीजेपी की, तो वो कहते हैं कि हमने एक लाख बीश अजार युवाओं को रोजगार दे दिया, कॉंग्रेस पार्टी हिसाब मांग रही है, और वो कह रहे हैं कि आपने देखा होगा कि अमीज साब भी हर्याणा में आये थे, उनका था कि हम पाई-पाई का हिसाब देने के लिए त्यार है, मैं पाई-पाई का हिसाब लेके आया हूँ, अब लेते हैं क्यों नहीं, तो मांग तो रहे रोज, यह यात्रा देखिया होगी आपने गवाणा में, अभी तक हमारे युवा ने था, और जो कॉंग्रेस के लिए, यह महौल जिस वेक्ती ने बनाया, मैंने दिपेंदर हुडा जी ने, रहुल जी के ने तो तुमें, सोनिया जी के ने तो तुमें, खड़गे साब के ने तो तुमें, और चौधरी वुपेंदर सिंग उड़ा के नेतरत में और चौधरी उजय भान के नेतरत में आज हरियाना में आज आप गोहाना में थे आपने जन सहलाव देखा होगा मैं तो कह सकता हूँ कि वास्तों में दिपेंदर जी ने कॉंग्रेस के लिए सबसे ज्यादा मेहनत की सी व्यक्ति ने किये तो उसका ना दिपेंदर हुड़ा है सत्यपल बर्मचारी को क्या लगता है हरियाना में आने वाले मुख्यमंतरी कोन होगा लेखें ये हाई कमान का फैसला है दिल की आवाज क्या लगता है दिल की आवाज तो यह यह कि भुपेंदर सिंग हुड़ा जी के नेतरत में चुनावा हमने भी लड़ा और आगे जो हमारे विधान सभा के जो उमिद्वार होंगे जो निस्सी तोर पे हुड़ा साब के नेतरत में चुनाव लड़ा जारा है उन्टी पोर्सी गे अभी साब है हम बहुत सारे विधान सभा सीटों में साथ में गई है हमने आरियाना का जो हिसाम गयातरा है उसको कवर किया है तो जगे जगे पे एक बात सुनने को मिल रहे है कि अब की बार दिपिंदर सिंग हुड़ा को मुख्य मंतरी बनाएंगे इस तरह के नारे लगाए जारे है मैं भी कहता हूँ आप भी मंच से बोल रहे थी मैंने मंच से कई बार बोला है कि युवा नेतरत अगर होगा और बड़े हुड़ा साब के नेतरत मैं दिपिंदर कि मैं सबका समान करता हूँ लेकिन मेरे निता कॉंगरेश में आप सारा हर्याना जानता है जोने मुझी चुनाव लड़ा है एंपी बनाने में बहुत बड़ी महत्रपून भूमिका निम्भाई सत्रा मिटिंग मेरे लिए सोनिपत हलके में की हो नो मेरे साथ और साथ से आठ मिटिंग एक इलिए में की हो उनका नाम स्री बुपेंदर हुड़ा है एक बात और बताईए एक चर्चा लगातार चल रही थी जब आप चुनाव लड़ रही थी कि भई भूपेंदर सिंह हुड़ा के उपर आपने कोई आहसान करका है एक बार बताईए तमाम जो लोग है वो लोग ये बार बार कहते हैं कि कोई आहसान करका है मेरा कोई उन पर आहसान नहीं है वो बड़े दिल के वेक्ति है उन्होंने मैंने आवएदन किया था कि महर्याना से चुनाव लड़ना चाहता हूं उनने का प्रमचारी जी देखते हैं आईए को समीकन ऐसा उन्होंने सोचा होगा और मुझे चुनाव लड़ाया और जितव शेचारी मेरी जाई जाए आउब ज Sun बुला करके वह से उन्होंने से मिरत घाउं गांगोली में भी है और यहीं की मेरी आठी में तक की सिक्साई हैं इसे बच्पन की और मैं निरंतर महने में 15 दिन यहां रहता था पंगरा दिन महां रहता था रही दौर में हरीद्वार बड़ा नाम था इसलिए ओभी कॉंगरेस की उससे कॉंगरेस मुझे वा टिकट दिया मैं मेरवना विधायक का चुनाव में थोड़े बोट से हार गया यहां आदेश्वा पार्टी है हरीकमान का और हुड़ा साथ के नेतृत में चोद्रिय अभाण जी के नेतृ किसी को सितारा बना दिया किसी को कहीं पर पहुंचा दिया आपके सामने जो चहरा चुनाव लड़ रहा था वो आपसे हार गया लेकिन बीजेपी का परदेश सद्ध्ध्ष बन गया है अच्छी बात है कुछूर में सोचा होगा बनाया होगा तूंसे पुछो आदिये पहले कई बदल दिये साल में धनकर साब भी थे उसके बाद दूसरे बने उनको बदल दिया अब ये तीसरे आ गए है और मुझे तो इनका भी वरोस्तानी तुनाओ के बाद ही ने बदल दे जब मुख्य मंत्री बदल सकते हैं तो अद्ध्ध्ष पर कुछास बात है लेकिन अगर आप चुना में जीत भी गए आपने सरकार बना भी ली तो अब सरकार चलाएंगे कैसे आपने बीजेपी के मंत्री जेपी दलाल का बियान सुना है वो कह रहे है कि कॉंग्रिस पार्टी की किसी तरह की से जोड तोड से बगवान की नाराजगी से सरकार अगर बन भी गई तो छे महिने बाद जो उनके दिली में आला कमान बेठे हैं उन्होंने मान लिया ना कि हरियाना में कॉंग्रिस की सरकार बन रही है आपने देखा होगा पचास पूरो विधायक वर्तमान विधायक एंपी कोंग्रिस की तरफ रोज जोइनिंग कर रहे हैं और जब है कि बुला लिए पार्टिक में? मैंने नहीं बुलाए तो खुद आए हैं ये देखके कि हरियाना में अच्छी सरकार बनने जा रही हैं जिसमें सब के काम होंगे वो खुद मानते हैं कोई काम ही नहीं हुआ किसी भी दायक से पूछ लो ना आपने कितने लोगों को कोई भी तो वेवस्था नहीं है दस साल पहले जब चोधरी भुपेंदर सिंग हुड़ा साथ की सरकार थी तो कितना बढ़िया मेडिकल कोलेज बना था भगत फोल सिंग इसके नाम से मेडिकल कोलेज बना है आज वहां जाके देखो आप मेरी रिक्वेस्ट आप से कैमरे ल हो मेरा एक दुद्ध इसकीन हो अब तो आपके आयत में ज आपमे पावरा अगयी है आप देश की संसद में इस मुढ़ा को उठा सकते हैं और पेंदर जी के नेतर्त में हर्याना के हर इत के लिए चायो इत से संबंदी तो, किसान से संबंदी तो, वेफारी से संबंदी तो खेलाडी से संबंदित हो, शिक्षा से संबंदित हो, रोजगार से संबंदित हो, रेलवे से संबंदित हो, सारे मुद्धे उठाए हैं। सांसे जे, परतेक विधान सबाचितर में 80 ज्यादा टिकट के दावेदारों ने आवेदन किया है। आपको नहीं लगता कि टिकट तो किसी एक को मिले कि बाकी जो है, वो कहीं निर्दलिय चुनाओं में खड़े होकर कॉंग्रेस पार्टी के लिए ही समश्याना बन जए। ऐसा नहीं है जब किसी पार्टी की जब यह होता है कि कोंग्रेस की सरकार आ रही है, तो उसका मैतव बड़ा न, 80 लोग, 90 लोग आज कोंग्रेस की लाइन में है, हर आदमी चाहता है कि कोंग्रेस का टिकट मिल जाया, मैं घर बैटा जित जाऊंगो, तो यह तो अच्छी ब पहले जब मैं इहां सोनीपत में चुनाओ लड़ा था, 89 लोग थे, 79 असीमा में हो गया न, मैंने चुनाओ लड़ा, मैं जावे से कह सकता हूं कि जिसमी भी आदमी नावेदन किया था, उन्होंने मेरा राद दिन काम किया, एक भी कोई ऐसा निता नहीं था कि उसने मेरा ब पा रहे हैं, वो आप वाली ही गोटी फिट कर सके, लेकिन मेरा नहीं सर्वेता कोंगरिस का, कौन आदमी यहां से सीट को निकाल सकता है, उसमें कई तरह की सम्मी करना है, और मैं कुछ ने कुछ हाई कमाना सोचा हूँगा मुझे टिकर दिया, लेकिन मैं उन सब ही साथियो का, जो यहां पर लोकसभा का टिकट मांग रहे थे, मैं उनका अभारी हूँ, और धन्यवाद ग्यापित करता हूँ आपके माध्यम से, उनने मेरा पूरा साथियो, ब्रहमचार जी एक बात और बताईए, कि जिन्होंने टिकट के लिए आवेदन किया है, केवल उन ही में से टिकट मिलेगी या कोई और चहरा भी आ सकता है, रनदीप सिंग सुर्जे वाला ने आवेदन ही नहीं किया, बड़े लिडर है, बड़े लिडर को कि ली कोई खास बात नहीं, जो आवेदन करें हो तो आवेदन लेने वाले लोग है, मतलब छोटे लोगों के लिए ही ये फ करता एक बराबर होता है, समानता होती है, कांगर्स का चे छोटा कार करता हो चे बड़ा कार करता हो, वो समानता है, लीडर बड़े, तो ठीक है, मेरे क्याल में कई बार के विधायक हैं, राज सभा के सदर से है, राश्ती है, महा सची है, सत्यपाल बरमचारी थोड़ा सा ब वेकिन मैंने आप सेको पहले बताया कि मैंने चोधरी भुपेंदर से खुड़ा के नेतुरतमों और चोधरी वुद्यभान जी और कांग्रेस हाई कमान, जिसमें खड़के साभ है, मैंने सोनिया गांदी जी है, राहुल गांदी जी है, हमारे प्रदेश परभारी बावरिया स आपको सुना होगा, खटा-खट, जीज़ बीजे हो जाए, और अच्छा एक बदोर बरमचारी जी, उस समय किसान अंदोलन का बहुत ज्यादा परभाव था, क्या मानते हैं कि वो परभाव अभी भी है, आज भी है, किसान को को मदद थोड़ी दी सरकार, सरकार तो कहती है, कि हमने किसानों के खातों में लाकों रुपे दी है, एमस्पी के रेट पे फसले खरीद रहे हैं, रेट उसके बढ़ा दी है, बिजली के बिल बढ़ा दी है, खात का कट्टे का रेट बढ़ा दी है, उसको हाफ कर दी है, वह आप किसान को कहा है, हम हर्याना देश का इकलोत एसाराजय जहां पर MSP भाव पर सारी फ़सले खरीद रहे हैं वसलों के रेट पता किया अपने जब किसान की फ़सल आते हो गहों का क्या रेट होता है किसान की जब सबजी आती है लू कोई देख लेख ले अब ज़र आप एक डीटी रोड पर निकले तो रोड पर पड़े मि मिल रहा है आज किसान लेने जाए तो ग्यों का क्या वावर जब किसान बेचता तो उसका रेट किया है MP साब नाइब सहनी का एक बयाना है जिसमें उन्होंने का कि चांद सितारे राहुल गांदी को और दिपेंदर हुड़ा को बता दिया मात पिता का पुतर शितारा ही होता है और सितारे को ऐसे थोड़ी हैं सितारै को आप गांदी जी को देख लें थे नाना पणाना पिता-जी मात नानी देष की कितने सेवा कि हैं है है हिंदुस्तान में कोई आदम इतनी सेवा करने आवाला पंडित मोतिलाल नहरू से लेकर के राहूल गांदी जी तक इदेश की सेवाई में तो लगे हैं ऐसा है कोई निता जो जिस चार पांच पीडी से देश की सेवा कर रहे हूं आप देखो दिपेंदर हुड़ा जी के द लगातर चार पीडिया तो सुपुत्र है ना उनके सुयोग ये सुपुत्र है आज हरियाना में कॉंग्रेस के लिए जिन अपने जान लगा रखी है आप देखते होंगे दो दो तिन तिन यात्रा हैं रोज करना पंदरा पंदरा किलोमेटर पैदल चलना ये उसी का तो असर आज हरियाना में कॉंग्रेस आ रही है एक बात रुकता ये एंपी साब मैंने आपके चुनाओं के दोरान लगबग 12 इंटर किये थे आप जीतना अभी तक बोले हैं इतना तो पूरे दिन में नहीं बोलते थे अब कैसा क्या उच्छा आ गया उस समय में अपने बोट मांग किया था पहले मैंने अपने मददाताओं को हम कहते हैं न मददाता भगवान का रूप है और हम याचक के रूप में उनके पास जाते हैं कि हमें अपना बोट देना तो पहले उनसे जरूरी बात करनी थे दो यह अगर हम बात करें ऐसी समाज की है तो ऐसी समाज के लोगों आपको बंपर वोटिंग की है मिलकुल मैं लेकिन लेकिन बीएसपी का अप गठबंदन इन लो की साथ हो गया देखिये बीएसपी कहीं है नि देश में समय उसका भड़ा भयान दे रहा है मैं कहरा हम बीएसपी कहा है जिस बीएसपी का कोई MP नहीं है ठीक और कोई अस्त तु युपी में एक भी मले नहीं होगा. मेरे ख्लक़ से तो को MPI. उतराखन में एक मले नहीं है. हर्याना में एक मले भी नहीं है. उस पाल्टी का अस्थित्व・ खतरी में. हाउट पहर मार रहें. आप ने देखा होगा कई जगए तो नोटा से भी पिछे रह गई कई पाल्टी, को एक ही दो पाल्टी थी, एक ही दो संगठन रावा जो नोटा से आगे निकली गया, हर्याना में, और वही है, मैं तो अभारी हूँ ऐसी समाज का, जिन्हों ने बंफर बोट मुझे दिया है, बंफर बोट जिसको कहते है, तो आपको ऐसे चुनाव से पहले उमीद थी कि इतने वोट आपको मिल जाएंगे, ऐसी वर्क के, मुझे तो यह भी मुझे ने थी, मुझे एक कॉंगरिस का टिकट मिल जाएगा, मैं साब कहता हूँ, बड़े भागे साली, भागे साली कही है, या तो ठीक है, मेरे नेताओं न मुझे अच्छा समझा तो ठीकर दिया, और जिताने का भी काम किया, राद दिन मेरे लिए लगाया, अंतिम सवाल, आपको मुका मिल गया है सांसद के तोर पे, सोनिपत लोग सभाचित्तर की सेवा करने का, तो हरियाना में भी मालीजी कॉंगरिस की सरकार बन जाती है, तो इस एरिये को आज भी आप भी माध्यम से कहेंगे कि पिछडापन बहुत जादा जीन एक एरिये में, लोजगारी बहुत है, लेकिन उन ही लोगों ने आपको उपर उठाया है, तो उन लोगों के लिए मेरा फ़र्ज बनता ना, उस सहर के लिए, उस गाउं के लिए और इंड्सटी नहीं है, दो तिन इंड्सटी आई, गौहाना में छी ति, रेलवी कोट, डिवबि बनाने की कोट, यहां गोसना हुई थी, लेकिन कॉंग्रेस की सरकार, उपी की सरकार की अंदर से गई है, और यहां कॉंग्रेस की सरकार जो हुड़ा साब करदेता थेुमें थ वहाँ बनेगा जो फिए सब्स पकार्ट बहुत दों हो बनेगे वह बनेगे इसमें. अपने पूछा वहाँ गाड़ी बनेगा तो चींद पर जनितिक राजधाने की बजाए वास्तों में राजधानी बनाईगे हैं? देखिए राजधानी बनाना तो बड़े लोगों का काम है मतलब विकास की दिश्टाइब विकास की राजधानी बनाने का मेरा संकल्प है और हर्याना में कॉंग्रिस की सरकारा ही तो निस्चित हर्याना के तिर्थों का हर्याना की गौसालाओं का जो हमारी गव माता भी देख लेना आप रोड पे तिन सो तिन सो बैठी है ये डखोसले करते हैं गव सालाओं के नाम ये नहीं होंगे बड़िया दो साला स्थापित हर्याना की कॉंग्रिस की सरकार करेगी जी वेकुल खास सक्सियत के खास कारकर में ये थे खास महमान सोनिपत से सांसत सत्यापाल बरहमचारी जी जिन्नोंने साफ तोर से का कि भले ही बीजेपी की लोग कितने ही दावे करते रहें लेकिन आने वाले दो हाजार चोबिस के चुनाव में कॉंग्रेस पार्टी की जीत ह होगी और उपेंदर सिंग हुड़ा यहां से मुख्या मंतरी बनेगे इससे भी एक अदाम आगे इनका ये भी साथ तोर से कहना कि भले ही कितने ही टिक्टार्थी कॉंग्रेस पार्टी के अंदर चुनाव लड़ना चाहते हो लेकिन जब टिक्टों का ऐलान होगा टिक्टे ले पाती है या नहीं और साथ-ैस क्या हार्याना में कॉंग्रेस एक जुटता में रहते हूए शरकार बना पाती है बहराल एक बात होते है कि जैसे-जैसे दो हजार चोबिस का विधान्शवा चुनाव नस्दीक का ताजारा आया वैसे-वैसे हार्याना की राजणीतिका सि झाल